हेलो एवरीबर, आज के टॉपिंक में हम सीखेंगे कि by the help of run command हम MS Word फाइल को कैसे open कर सकते हैं सबसे पहले हम mouse pointer को start button पिला के click करेंगे, देख रहे हैं आप कि यहाँ पे search program and files लिखा हुआ है यहाँ पे जा करके हम run लिखेंगे, लिखने के बाद हम keyboard से enter key को press करेंगे आप देख रहे हैं कि run command का डैला बॉक्स खुल के आपके सामने आ चुका है अब यहाँ पे already Excel टाइप हुआ है, यहाँ पे अब हम टाइप करेंगे win word दोस्तों आप देख रहे हैं कि keyword के थुरू win word टाइप किया जा चुका है अब आप keyboard से enter key को press करेंगे, अब आप देखेंगे कि MS word की file खुल के आपके सामने आ चुकी है अब हम बिना start menu पे गए keyword के थुरू run command को कैसे ला करके MS word को open करेंगे, यह जानेंगे अब यहाँ से इस file को हम close करते हैं, अब keyboard से हम window और R को press करेंगे प्रेस करते ही देख रहे हैं कि run command का dialogue box खुल के आ चुका है यहाँ पे already win word टाइब किया हुआ है, अब यहाँ पे हम enter key को keyword के बटन से प्रेस करेंगे अब प्रेस करने के बाद हम देख रहे हैं कि MS word की file खुल के हमारे सामने आ चुकी है दोस्तों, आज हम लोगों ने दो तरीके से by the help of run command के थुरू कैसे MS word file को open करते हैं यह जाना, अगर आपको यह video पसंद आई हो तो please like, share और subscribe करें